जब भी कोई त्यौहार होता है तो सबसे पहले याद खीर की आती है। हर त्यौहार पे खीर सबकी फेवरेट होती है, मनपसंद होती है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मलाईदार, रबड़ीदार, बिल्कुल हलवाइयों की तरह खीर की रेसिपी। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। एक लीटर दूध में बहुत सारी बन के रेडी हो जाती है। Hello friends, welcome to my channel Renu tadka kitchen corner. तो आज हम बनाएंगे खीर की रेसिपी। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध। ये देखिए, एक लीटर फुल क्रीम दूध ले लिया है। और दूध डालने से पहले मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था ताकि जो खीर है या दूध है वो हमारी लगे ना। तो पहले दूध को हमें बॉईल कर लेना है। तो दूध जब तक हमारा यहाँ पे गर्म होता है, मैंने ले लिए चावल। तो यहीं पे मैंने आधा कप चावल लिए हैं। तो यहाँ पे मैंने रेगुलर चावल लिए हैं, बासमती चावल नहीं है। तो खीर के लिए आप रेगुलर चावल ही लीजिए। और एक लीटर फुल क्रीम दूध के लिए मैंने ये आधा कप चावल लिए हैं। अब इन चावलों को अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि इनका सारा स्टार्च निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में पानी ले लिया है और इसे मैं चावलों को अच्छे से वॉश कर लूँगी तब तक कि इसका जो वाइट पानी है, इसमें से सफ़ेद पानी जो निकलेगा वो पूरी तरह से साफ़ नहीं हो जाए। ये देखिए, इस तरह से मसल मसल के इसके ऊपर जो भी स्टार्च होता है, सफ़ेद कोट कोटिंग होती है, वो हमें हटा लेनी है।
तो ये देखिए चावलों को हमने अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम चलते हैं हमारी गैस की तरफ।
तो दूध भी हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूंगी ये चावल। बीच बीच में चम्मच से हमें चावलों को चलाते रहना है ताकि वो नीचे लगे ना बॉटम में। इस तरह से बीच बीच में चलाते रहेंगे तो उससे जो चावल है वो नीचे लगेंगे नहीं। तो शुरू में दो मिनट के लिए आप इस तरह से इसे कंटिन्यू चला सकते हैं। तो एक ही छोटी सी कटोरी में दो तीन चम्मच मैं दूध ले लूँगी और दूध गर्म है, गर्म ही दूध लेना है। और इसमें मैं डाल दूँगी पाँच से आठ पत्तियाँ सेफ्रॉन यानी कि केसर की। केसर डालने से जो है खीर का कलर बहुत ही अच्छा आता है, येलो। अगर आप फूड कलर यूज़ करना चाहते हैं तो फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, बट ओरिजिनल कलर लीजिए। केसर अगर आपके पास है तो केसर डालिए। तो दूध हमारा अच्छे से बॉईल होने लगा है और ये देखिए कितनी अच्छी मलाई आ रही है। इससे, इसी से हमारी जो खीर है वो रबड़ीदार और मलाईदार बनेगी। दूध को हमें कंटिन्यू उबालना है और इस तरह से उबालेंगे हम इसको हाई फ्लेम पे तो दूध हमारा रिड्यूस होकर आधा रह जाएगा और एकदम रबड़ीदार हो जाएगा। और चावल भी हमारे साथ साथ पक रहे हैं। बीच बीच में इस तरह से चम्मच से चलाते रहिए। और ये साइड में जो मलाई जम रही है दूध की, इसे भी हमें हटा लेना है और वापस अपनी खीर में डाल लेना है। इससे भी इसको एक मलाई वाला टेक्सचर आएगा हमारी खीर में। फ्रेंड्स, चावल भी हमारे हल्के हल्के पकने लगे हैं। कैसे पता लगेगा कि चावल उबलते हुए ऊपर आ रहा है, मतलब दूध जब बॉईल हो रहा है तो साथ में चावल भी आ रहे हैं। आप जब स्टार्टिंग में डालते हो तो चावल नीचे बॉटम में ही रहते हैं, लेकिन जब चावल पकने लगते हैं तो वो दूध के साथ ऊपर आने लगते हैं। लेकिन ये अभी पूरी तरह से नहीं पके हैं, अभी हमें इन्हें और पकाना है, बिल्कुल मैश कर लेना है अच्छे से, तभी हमारी जो खीर है वो एकदम गाढ़ी रबड़ीदार बनेगी।
तो यहाँ पे मैंने चार इलायची के दाने ले लिए हैं। इलायची खीर में ज़रूर डालनी चाहिए, इलायची से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है इलायची की। तो ये चार इलायची मैं छील लूँगी और जो छिलके हैं वो मैं चाय के यूज़ में ले लूँगी। तो इसे अब हमें क्रश कर लेना है। तो इलायची आप फ्रेश कुटी हुई लें, मार्केट में मिलने वाला पाउडर अगर ना लें तो बेटर है, फ्रेश कुटी हुई लें तो उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए इस तरह से मैंने छोटे से बाउल में निकाल लिया और इसको मैं बाद में डालूँगी खीर में। तो फ्रेंड्स देखिए चावल हमारे ऑलमोस्ट पक गए हैं और दूध भी आप देख सकते हैं भगोनी पूरी भरी हुई थी तो बिल्कुल आधी हो गई है, तो हमारा दूध आधा रिड्यूस हो गया है। और आप साइड में देख सकते हैं मलाई भी जम रही है। और चावल को हम चेक कर लेते हैं एक प्लेट में निकाल के। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से चावल प्लेट में निकाल लिए और ये देखिए अच्छे से मैश हो रहा है, इसका मतलब चावल हमारे बिल्कुल पक गए हैं। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गए। और खीर भी आप देख सकते हैं हमारी कितनी गाढ़ी हो गई है। अभी हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे क्योंकि अभी हमने अभी तक चीनी नहीं डाली है इसमें। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी कुटी हुई इलायची, इसे भी इस तरह से मिला देंगे। और इलायची की फ्लेवर और उसका खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। और ये केसर वाला दूध जो हमने पहले बना के रखा था, ये देखिए कितना येलोइश कलर आ गया है इसमें, तो ये भी हम इसमें मिला देंगे। एक बार खीर को अच्छे से चला देंगे। तो देखिए फ्रेंड केसर का हल्का येलोइश कलर खीर में आ गया है। खीर हमारी हल्की येलो हो गई है और अभी तक इसमें मलाई आ रही है क्योंकि दूध उबल रहा है, कंटिन्यू चावल उबल रहे हैं। और यहाँ पे ले लिया है मैंने एक छोटी कटोरी घिसा हुआ नारियल, उसको मैंने ग्रेट कर लिया था और उसमें डाल दिया खीर में। इससे क्या है, इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो जाता है, एकदम गाढ़ी हो जाती है क्योंकि नारियल जब डलता है, नारियल का बुरादा भी डाल सकते हो आप, लेकिन किसके अगर फ्रेश डालोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उससे ये थोड़ी सी थिकनेस बढ़ती है इसकी खीर की। और आप कोटिंग देख सकते हैं चम्मच पे, ये देखिए कितनी गाढ़ी है। तो खीर हमारी ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गई है। अभी हम इसमें चीनी नहीं डाली है तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप चीनी, तो जिससे हमने चावल नाप के लिया था उसी से हमने एक कप पूरी भर के चीनी इसमें डाल दी है और इसको एक बार चला लेंगे। तो चीनी डालने के बाद में एक दो मिनट के लिए चीनी अपना रस छोड़ती है, इसलिए खीर थोड़ी सी पतली होती है, लेकिन वो थोड़ी देर बाद में वैसी ही हो जाती है गाढ़ी और थिक। तो ये देखिए खीर हमारी बन के बिल्कुल रेडी है। एक बॉईल ले लेते हैं हम क्योंकि हमने नारियल डाला है तो वो भी पक जाएगा। तो ये देखिए एक बॉईल आ गया है। अब गैस की फ्लेम कर देंगे हम ऑफ। तो खीर हमारी बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। ये देखिए, तो खीर को हम एक बाउल में सर्व कर लेते हैं।
तो थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ नारियल मैं इसमें ऊपर से इस तरह से डेकोरेट कर दूंगी ताकि ये देखने में बहुत अच्छी लगे और कुछ सेफ्रॉन की पत्तियां मैं इसमें डाल दूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी मलाईदार रबड़ीदार एकदम मज़ेदार खीर बनके रेडी हो गई है। तो आप भी इसको ज़रूर बनाइए। I am sure आपके घर में भी खीर सभी को पसंद होगी। ये देखिए कितनी अच्छे से चावल पके हैं। तो बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।